mahabharata एक ऐसी डिवाइन टेल जिसके बारे में आप सभी ने सुना होगा, लेकिन आप में से ज़्यादातर लोग इसे या तो एक स्टोरी या तो फिर एक हिस्टोरिक वॉर की तरह कंसीडर करते हैं। लेकिन अगर आप इस सेम क्वेश्चन अपने पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स से पूछते हो कि what is Mahabharata all about, तो उनका केवल एक ही आंसर होगा, that Mahabharata is the summary of our life. So आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे चार इंसिडेंट्स बताऊंगा mahabharata के, जिससे इंस्पायर होके आप अपनी इन्वेस्टिंग स्किल्स इंप्रूव कर सकते हो। First lesson, your knowledge is everything. अगर आप mahabharata के कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस्ड हो सो आप ये डेफिनेटली जानते होंगे that Arjuna was the greatest warrior in Mahabharata. But आपको पता है ऐसा क्यों? Not because उनके पास सारे दिव्यास्त्र थे, बट उन्होंने ये खुद एडमिट किया है that his ability to learn and his knowledge was his greatest weapon. और एक बात को लेकर वो ज़्यादा अवेयर थे कि अगर उनको लाइफ के नए नए हर्डल्स टैकल करने हैं सो अपनी नॉलेज और अपनी लर्निंग प्रोसेस पे फोकस करना होगा। और अगर आप इसे इन्वेस्टिंग वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में देखें सो मार्केट और वर्ल्ड बहुत डायनेमिक है, हर मोमेंट नई नई टर्मिनोलॉजीज इंट्रोड्यूस हो रही हैं और अगर आप फ्लेक्सिबल इनफ नहीं हो मार्केट में अडेप्ट होने के लिए और नई नई चीज़ें सीखने के लिए, then you are definitely in trouble. Second lesson, do not do over diversification. आपने mahabharata की वॉर में दो क्लैंस के बीच में लड़ाई देखी होगी, एक तरफ पांडव्स और दूसरी तरफ कौरव्स। पांडव 5 थे और कौरव 100। सो आपने यहाँ से एक चीज़ ऑब्जर्व करी होगी कि कौरव्स का कोऑर्डिनेशन प्रॉपर नहीं था और कौरव्स का जो लीडर था दुर्योधन, वो अपने क्लैन को सही से मैनेज नहीं कर पा रहा था। और वाइल दूसरी तरफ पांडव्स एक मुट्ठी में बंद थे, लो नंबर होने की वजह से वो एक दूसरे से सही से कोऑर्डिनेट भी कर पाते थे और उनके लीडर को उनको मैनेज करना बहुत ईजी पड़ता था। सो आपने यहाँ से एक चीज़ समझी होगी कि अपने पोर्टफोलियो को ओवर डाइवर्सिफाई करना is also a very big problem, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं वो अपने पोर्टफोलियो में हज़ारों स्टॉक्स रख लेते हैं और ये सोचते हैं कि मैंने अपने पोर्टफोलियो को अच्छे से डाइवर्सिफाई किया है तो मुझे लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट होगा। लेकिन ये रॉन्ग मेंटालिटी है, because आप सोच के देखिए कि इतने सारे स्टॉक्स को एक साथ मैनेज करना और ऑब्जर्व करना कितना डिफिकल्ट होगा। सो आज से अपने पोर्टफोलियो की क्वालिटी बढ़ाइए, क्वांटिटी नहीं। Third life lesson, understand your financial goals. आपने बचपन में वो बर्ड आई वाली स्टोरी तो डेफिनेटली सुनी होगी, जहां हमको बताया जाता है कि कैसे अर्जुन ने केवल एक चीज़ पर फोकस किया था, वो थी मछली की आंख, और वही उसका गोल था। अगर आप फाइनेंस की बात करें सो आपके दो गोल्स होने चाहिए, एक शॉर्ट टर्म फाइनेंस गोल और एक long term finance goal. Short term finance goal का एग्जाम्पल है financial security, while long term finance goal का एग्जाम्पल है फाइनेंशियल फ्रीडम।
अब आप बोलोगे इन दोनों टर्म्स का मतलब क्या होता है। एक तरफ है फाइनेंशियल सिक्योरिटी और दूसरी तरफ है फाइनेंशियल फ्रीडम। सो सबसे पहले फाइनेंशियल सिक्योरिटी को समझने के लिए आप एक एग्जाम्पल लीजिए। सपोज आपकी लाइफ में एक ऐसी इमरजेंसी सिचुएशन आती है जहां आपकी कुछ समय के लिए सोर्स ऑफ इनकम बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, और अगर आपने इनफ पैसा सेव कर रखा होता या आपने कुछ ऐसे फंड्स में इन्वेस्ट कर रखा होता जो आपको कुछ रिटर्न्स भी दें और उनकी लिक्विडिटी ज़्यादा हो, then you are financially secured. But ऐसे कौन से फंड्स होते हैं जो हमें रिटर्न्स भी दें और ज़्यादा लिक्विड भी हो? सो उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इमरजेंसी फंड्स। इमरजेंसी फंड्स ज़्यादा लिक्विड भी होते हैं और एफडी जितना रिटर्न्स भी देते हैं, अराउंड 7%। अब आप फाइनेंशियल सिक्योरिटी टर्म का मतलब समझ गए होंगे, और फाइनेंशियल फ्रीडम भी एक स्टेप फॉरवर्ड है फाइनेंशियल सिक्योरिटी के लिए। ऐसे समझ लीजिए, अगर आप फाइनेंशियली सिक्योर्ड हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए आप without any primary source of income sustain कर सकते हो, और अगर आप फाइनेंशियली फ्री हो सो आपको प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, मतलब आपको बिल्कुल भी काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये केवल एक चीज़ से पॉसिबल हो सकता है कि आपने जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा असेट्स पिक कर रखे हैं, मतलब अपना मैक्सिमम पैसा और टाइम केवल असेट्स को दिया है, ना कि लाइबिलिटीज़ को। सो तभी ये कहा जाता है, if you want to be rich in long term and be financially free, so always invest in assets, not in liabilities. Fourth life lesson, don't be over greedy. इसको समझने के लिए आपको वो डाइस गेम ज़रूर देखना होगा जहां किंग युधिष्ठिर ने अपनी सारी वेल्थ लूज कर दी just because of his greed to earn extra. ये उन सभी लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ लेसन है जो क्विक रिच स्कीम में बिलीव करते हैं, जो सोचते हैं जल्दी से जल्दी पैसा कमाएं और मार्केट से स्क्वायर ऑफ करें। But let me tell you, अगर आपको लॉन्ग टर्म में गेम खेलना है और आपको फाइनेंशियली फ्री होना है, then आपको फंडामेंटल्स के साथ चलना होगा और सही जगह इन्वेस्ट करना होगा। Thank you.